नमस्ते, मेरा नाम है अविनाश और आप सभी का हमारे चैनल पे दोस्तों स्वागत है। इन दिनों Babar Azam के चहेतों की कोई कमी नहीं है। दरअसल इन दिनों Babar Azam को लेकर जो है ना एक एजेंडा चलाया जा रहा है पिछले कुछ लंबे समय से, जब से वो कराची किंग्स से बाहर हुए हैं। कोई कहता है कि भाई इनको कप्तानी से हटा दो, टीम में जगह नहीं बन रही, स्ट्राइक रेट ऐसा है वैसा है, तमाम चीज़ें चल रही हैं। और हर खिलाड़ी पाकिस्तान का Babar Azam को इतना ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं कि कहने वाली कोई बात ही नहीं है। Shan Masood वाइस कप्तान इनको हाल ही में बनाया गया था शादाब खान की अनुपस्थिति में। तो शादाब खान की अनुपस्थिति में वाइस कप्तानी करने वाले Shan Masood जो अच्छी अंग्रेजी बात करते हैं, समा टीवी को उन्होंने एक इंटरव्यू दिया जहां पर उन्होंने कहा है कि Babar Azam के लिए मैं जान भी दे सकता हूँ। सही सुना है आपने। Shan Masood ने कहा है कि Babar Azam बहुत अच्छे प्लेयर है, बहुत अच्छे बैट्समैन है, बहुत अच्छा नाम है उनका, वर्ल्ड क्रिकेट में लोग उनकी प्रेज करते हैं, अच्छा परफॉर्मेंस दिया है, पाकिस्तान को बहुत अच्छे तरीके से लीड कर रहे हैं। और अगर ऐसे में, अगर ऐसे में मुझे जान भी देने की नौबत आई ना कभी, तो मैं जान देने के लिए भी तैयार हूँ। ये Shan Masood ने कहा है। आपको बता दें कि कुछ दिन पहले Iftikhar Ahmed ने भी कुछ इसी तरीके का बयान दिया था। उन्होंने कहा था कि देखिए जी, Babar Azam को पूरी दुनिया प्रेज करती है, हमारे मुल्क के लोगों को भी उन्हें इज्जत देनी पड़ेगी। जब आप एहतराम करेंगे उनका तो आपके मुल्क की ही इज्जत बढ़ेगी। जब आप अपने कप्तान का ही एहतराम नहीं करेंगे तो फिर और कौन करेगा। और Iftikhar Ahmed का यह भी कहना था कि जो लोग बाबर पर तनकीद करते हैं वह गुनहगार है, वो गुनाह कर रहे हैं, तो ऐसे में उन पर तनकीद बिल्कुल भी ना करें। तो आपको Shan Masood का और Iftikhar Ahmed का ये बयान कैसा लगा, आप नीचे हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।